नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं kapil kathpal। स्वागत है आप सभी का daily news analysis of the Hindu and other partner sources. This is 22nd of April 2021 with me. Good morning everyone. Good morning, good morning, good morning. Very good morning, very warm welcome to this session. Good morning, good morning बच्चों. Good morning, good morning, good morning, good morning. So start करते हैं आज का सेशन। सबसे पहले तो मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेगा, at the rate के kathpal। Okay, at the rate के kathpal लिखोगे टेलीग्राम चैनल, टेलीग्राम पे जाके आपको मेरा चैनल मिलेगा, उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेगा ताकि आपको पीडीएफ्स एंड वीडियोस की अपडेट्स मिलती रहे, पीडीएफ्स भी आपको मिलते रहे। तो अगर नए हैं तो पहले सबसे पहले काम ये चैनल ज्वाइन करना कीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये मेरा पूरा पूरा शेड्यूल है, इस शेड्यूल को स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, फॉलो कर लीजिएगा, सेव कर लीजिएगा ताकि आपको मेरी क्लासेस को फॉलो करने में कोई भी दिक्कत ना आए, ठीक है। सारी की सारी क्लासेस आप इजीली मेरी देख पाए, जहां से भी जैसे भी आप देखना चाहते हैं, ठीक है। ये पूरा पूरा शेड्यूल है और आज की जो प्लस क्लास जो शेड्यूल्ड है उसमें बैंकिंग अवेयरनेस हम करेंगे और जो हमारी एक एमसी क्लास होती है जो इसी क्लास के ऊपर बेस्ड होती है वो रोज रात को 10 बजे होती है और हम कुछ के साथ ही एक Quick Revision भी करते हैं, Quick Revision भी करते हैं ताकि आपको चीजें दोबारा से एक बार अच्छे से रिवाइज हो जाए, अच्छे से याद रहें, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। पहली न्यूज आप सभी के सामने आई है और वो आई है Sudarshan Sen committee of the Reserve Bank of India. Reserve Bank of India से सुदर्शन सेन कमेटी यहाँ पर उसके बारे में बात की गई। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से खैर कल रात को दे, थोड़ी सी रात को तो नहीं कहूँगा, लेट इवनिंग में एक न्यूज आई थी। तो नरसिम्हन जी हैं जो पूर्व आरबीआई के गवर्नर रह चुके हैं, उनका निधन हुआ था। बात करेंगे, नरसिम्हन जी बहुत ही एक आ, फेमस पर्सनैलिटी मांगे माने जाते थे as far as the banking reforms are concerned. बहुत सारे बैंकिंग रिफॉर्म्स में आज की डेट में भी हम पढ़ते हैं नरसिम्हन कमेटी ने ये किया, नरसिम्हन कमेटी ने वो किया। खैर अच्छे से आराम से तसल्ली से उस न्यूज़ को पढ़ेंगे। जब वो आरबीआई आया तो एकदम माइंड में मेरे आ गई वो न्यूज़। कल लेट इवनिंग में वो न्यूज़ आई थी नरसिम्हन जी की, उनका भी निधन हुआ हाल ही में, कल ही हुआ। So Sudarshan Sen committee of Reserve Bank of India ये जो कमेटी आपकी सेटअप की गई है, ये सेटअप की गई है असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज को आपका कंट्री में स्टडी करने के लिए। Okay, to study the asset reconstruction companies in the country, ये आपकी यहाँ पर एस्टेब्लिश की गई है asset reconstruction companies. Okay, to study about. The committee will evaluate the role of ARC in debt resolution and will review the business model. पहले तो समझते हैं असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी होता क्या है। देखो, असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी आपका जो है वो सरफासी एक्ट का ही एक पार्ट है। सरफासी की अगर फुल फॉर्म बताऊं तो वो है securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest act. इसके तीन पार्ट हैं इस पूरे के पूरे सरफासी एक्ट के। तीन पार्ट्स में सबसे पहला पार्ट जो आता है वो सिक्योरिटाइजेशन तक आता है, दूसरा part reconstruction of financial asset तक आता है और तीसरा part enforcement of security interest तक आता है। ठीक है, ये तीनों पार्ट में से जो ये बीच वाला पार्ट है that is a reconstruction of financial assets, ये आपका है जो कि असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी से जुड़ा हुआ है। असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी, या फिर सबसे पहले बताऊं, सरफासी एक्ट एक ऐसा एक्ट है जिसको यूज करके हम जो भी बैंकर हैं या फिर बैंक में हैं वो आपका इस एक्ट को यूज करके जिस पर्सन ने आपसे लोन लिया हुआ अगर वो लोन नहीं चुका रहा है तो उसके अगेंस्ट हम कार्रवाई कर सकते हैं without the intervention of the court. Court के इंटरवेंशन के बिना हम इस एक्ट को यूज करके बैंक अपने लेवल पर कार्रवाई कर सकता है, उसके घर को सीज किया जा सकता है, घर के हम अपने पोजीशन में ले सकते हैं और उसको घर को हम सेल भी कर सकते हैं, ऑक्शन भी कर सकते हैं। ये आपका एक सरफासी एक्ट में हमें यहाँ पर दिया हुआ है पूरा का पूरा एक प्रावधान, पूरी की पूरी एक छूट, जिसमें से एक जो पोर्शन है वो कहलाता है reconstruction of financial assets. Reconstruction of financial assets यहां पर आपका क्या कहता है? रिकंस्ट्रक्शन ऑफ फाइनेंशियल असेट्स आपकी बात करता है असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज की। असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज जो होती हैं वो बेसिकली एक ऐसी कंपनीज होती हैं जो बैंक से उनका एनपीए खरीद लेती हैं। एनपीए खरीदने का मतलब ये हुआ जो नॉन परफॉर्मिंग असेट्स हैं जो कि आपकी अब लोन अकाउंट जो एनपीए हो चुके हैं उनको ये असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज खरीद लेती हैं। मान लीजिए कोई लोन अकाउंट है, कोई एनपीए अकाउंट है जिसकी कीमत आज की डेट में 100 है, मींस 100 रुपए उसका आउटस्टैंडिंग है, 100 रुपए मैंने उस पर्सन से लेने हैं। असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज हमें ऑप्शन देगी कि मैं 90 में ले रहा हूं, 80 में ले रहा हूं, 70 में ले रहा हूं, 95 में ले रहा हूं, 99 में ले रहा हूं। तो ये हम जहां पर भी उनके साथ टाई अप होगा इन असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी से हम टाई अप करके उस पर्टिकुलरली उस पर्टिकुलरली लोन को इनको दे देंगे। ये जो असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज होती हैं उस लोन को ले लेती हैं, उतनी अमाउंट में ले लेती हैं और उसका पैसा यहाँ पर बैंक्स को दे देती हैं। बैंक्स को क्या होता है, बैंक्स को तो हाथों हाथ पैसा मिल गया ना, तो बैंक्स क्यों ज्यादा दिमाग लगाएगा, ठीक है। सो उसको मान लीजिए ninety five rupees, eighty rupees, seventy rupees मिल गया, जहां की उसको चांस ही नहीं था जहां से पैसा वापस आने का, और वो वहां पर उसने असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को सेल कर दिया। तो बैंक को तो एक प्रकार से प्रॉफिट हो ही गया, प्रॉफिट तो नहीं, मतलब एक वो होता है ना कि कुछ नहीं आ रहा तो कुछ तो आए, है ना। सो नथिंग, क्या कहते हैं उसको, something is far, something is better than nothing, ठीक है, वो वाली बात हो गई। सो यहाँ पर asset reconstruction company later on कैसे मुनाफा कमाती है, ये लेटर ऑन जिस एनपीए अकाउंट को उन्होंने खरीदा है उसको यहाँ पर पूरे के पूरे अच्छे से जोश से उसकी रिकवरी में जुट जाती हैं और डेफिनेटली वो कोशिश करती हैं कि जो भी उन्होंने अमाउंट बैंक को दिया है उससे ज्यादा उनको रिकवर हो जाए, ताकि वो थोड़ा सा इस मामले में प्रॉफिट में आ सके। सो ये आपका असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज का काम होता है। Asset reconstruction companies that buys the NPAs from the bank and clean up their balance sheet. Cleaning up of their balance sheet का मतलब होता है कि एनपीए जो होता है वो हमारे हमारे बैलेंस शीट में ऑब्वियस शो होता है। बैलेंस शीट जिसके दो पहलू होते हैं, दो पोर्शन होते हैं, liability and this one is the asset. अब जो भी आपका लोन्स एडवांसेस होते हैं, यानी कि बैंक ने पैसा लोगों को दिया तो हमारा एक हक है उस पैसे को वापस लेने का, तो लोन्स एडवांसेस जो होते हैं वो असेट साइड पे होते हैं। अब जो लोन्स एडवांसेस हमारे असेट साइड में हैं, जो कि आपका एक पीरियड के बाद एनपीए हो जाते हैं, that is the 90 days के पीरियड के बाद जब वो अकाउंट आपका पैसा देना बंद कर देता है, चाहे वो टर्म लोन अकाउंट हो, चाहे वो कैश क्रेडिट अकाउंट हो, चाहे वो एग्रीकल्चर लोन हो, चाहे वो बिल्स परचेज हो, ठीक है, ये सब जब 90 डेज के बाद, एग्रीकल्चर लोन में 90 डेज का फंडा नहीं है, उसमें अलग का फंडा होता है, बाकी डे बाकी चीजों में आपका 90 डेज का फंडा होता है। जब वो 90 डेज बाद पैसा देना बंद कर देता है तब वो लोन्स एडवांसेस आपका एनपीए कैटेगरी में चला जाता है। वो भी टर्म लोन के केस में आपका ईएमआई का बोलते हैं, कैश क्रेडिट के केस में अगर अकाउंट ओवरड्यू हो जाता है और बिल परचेज के अकाउंट में भी अगर 90 डेज तक वो बिल पे नहीं करता है, तो जब एनपीए हो जाता है अकाउंट कोई भी, तो एनपीए का केस यहां पर आपका अलग से इसको मेंशन कर दिया जाता है। और यही चीज अगर एनपीए कोई और खरीद ले तो ऑब्वियस है एनपीए वहां पर नहीं दिखाई देगा। सो एक प्रकार से इसको क्लीनिंग अप बैलेंस शीट कह सकते हैं, क्योंकि एनपीए एक बहुत बड़ा फैक्टर है बैंक की बैलेंस शीट को जो बहुत बड़ा इंपैक्ट देता है, because NPA की वजह से हमारी जो कैपिटल होती है वो रिड्यूस हो जाती है। एनपीए की वजह से हमारी कैपिटल रिड्यूस हो जाती है, जो कोई भी बैंक नहीं चाहता कि उसकी कैपिटल रिड्यूस हो, और कैपिटल रिड्यूस से इंपैक्ट पड़ता है फ्यूचर के लोन्स पे। फ्यूचर के लोन्स पे बैंक की कैपिटल अगर रिड्यूस होती है तो उसको इंपैक्ट बहुत भी बड़ा पड़ता है। सो इसलिए बैंक चाहता है तुरंत से तुरंत उसके एनपीए रिकवर हो, अगर एनपीए रिकवर नहीं हो रहा then they use this tool. Okay, so उसको दे देते हैं और पैसा मिल जाता है। SARFAESI Act 2002 provides the legal basis for setting up of ARCs in India. ARCs in India SARFAESI Act 2002 में ही लिखा हुआ है। मिनिमम कैपिटल रिक्वायरमेंट एआरसी की 100 करोड़ रुपए, 100 करोड़ आपको देना पड़ेगा। 100 करोड़ आपकी कैपिटल रिक्वायरमेंट है, आपको मिनिमम पूंजी लगानी पड़ेगी 100 करोड़ रुपए। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो इसका 15% होना चाहिए। कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो के ऊपर बैंकिंग अवेयरनेस में अभी क्लास हुई नहीं है, प्लस में करेंगे एक दो दिन में वो भी क्लास आ जाएगी बैंक कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो से जुड़ी हुई। सो यहाँ पर एग्जाम पॉइंट से इस पूरी पूरी न्यूज में क्वेश्चन जो आएगा, जो पहला क्वेश्चन जो था वो आएगा सुदर्शन सेन का नाम, जिसको हमने पूर्णतः इग्नोर कर रखा है फिलहाल, क्योंकि हम फोकस है हमारा समझने में इस न्यूज को। सो सुदर्शन सेन का नाम सबसे इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जो कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बट ये पूछेंगे कि सुदर्शन सेन कमेटी किस पर्पज से बनाई गई, to study about the asset reconstruction companies, इनके बिजनेस को, इनके डेट रेजोल्यूशन मैकेनिज्म को किस तरह से हम चेंज कर सकते हैं अगर कोई जरूरत है तो, किस तरह से उनके रोल को और अच्छा बनाया जा सकता है। ओके, सो ये सब चीजें यहाँ पर सुदर्शन सेन कमेटी आपका बताएगी, रिकमेंड करेगी। ठीक है, नीचे मैंने कुछ स्टैटिक फैक्ट ही थे, इसको ही हम स्टैटिक फैक्ट कहते हैं। ये सारा का सारा स्टैटिक था जो मैंने आपको समझाया, उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया होगा। कुछ चीजें हैं जो इतनी डिटेल में मैं मानता हूं नहीं कराई, like the capital adequacy ratio, क्योंकि बैंकिंग अवेयरनेस क्लास में हमने बहुत अच्छे से हम कर रहे हैं उसको। और इवन मैंने बैलेंस शीट एनपीए के ऊपर मैं पूरा एनपीए के ऊपर मैं पूरा एक डेढ़ घंटे का लेक्चर लेता हूँ। सो मैंने बहुत ही शॉर्ट में आपको, बहुत शॉर्ट का भी शॉर्ट में आपको कुछ बताया है ताकि हम बाकी चीजों पर फोकस कर सके। ठीक है, चलिए वो बैंकिंग अवेयरनेस में हम करते ही अच्छे से। नेक्स्ट चलते हैं, Adani group become the third Indian conglomerate to cross the 100 billion USD M cap. Okay, so यहाँ पर 100 billion US dollar market capitalisation cross करने वाला अदानी ग्रुप जो है वो आपका बना तीसरा Indian group. Okay, Adani group बना तीसरा इंडियन ग्रुप जिसने 100 बिलियन यूएस डॉलर अचीव किया है। एंड यहाँ पर अदानी ग्रुप की total market cap of the 6 listed company of Adani group, जो इनकी टोटल मिलाकर सभी सभी जो अदानी ग्रुप की जो टोटल सभी सभी की कंपनीज हैं उन सबको मिलाकर यहाँ पर उसकी वैल्यू जो थी वो one six, one zero six point eight billion US dollar पहुंची। And other two Indian group जो कि जिन्होंने 100 बिलियन मार्केट कैप अचीव की है वो है टाटा का ग्रुप एंड दूसरा है रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, इन्होंने यहाँ पर अचीव किया है। मार्केट कैपिटलाइजेशन है जिसको हम एम कैप कहते हैं, मार्केट कैपिटलाइजेशन होती है that is the market value of the share multiply by the total number of shares. Okay, total number of shares, shares total number of shares, but ये शेयर्स वही होते हैं जो कि मार्केट में अवेलेबल होते हैं, रेडीली अवेलेबल होते हैं सेल एंड परचेज के लिए। रेडीली अवेलेबल होते हैं सेल एंड परचेज के लिए कौन से शेयर होते हैं? मींस ऐसे शेयर जो कि प्रमोटर के पास नहीं है। प्रमोटर कहने का मतलब उस कंपनी को स्टार्ट करने वाला बंदा, जिसने भी उस कंपनी को स्टार्ट किया है उस बंदे को हम या फिर उस बंदी को हम प्रमोटर कहते हैं। सो, उसके पास जो भी शेयर्स हैं वो कभी भी मार्केट में सेल परचेज होने के लिए नहीं आते हैं। उसके अलावा जो भी शेयर्स हैं मार्केट में सेल परचेज के लिए अवेलेबल, उन शेयर्स को हम मल्टीप्लाई करेंगे जो भी मार्केट वैल्यू है उन शेयर्स की उससे, और हमारे पास मार्केट कैपिटलाइजेशन वर्ड आ जाएगा। मार्केट कैपिटलाइजेशन अब जो भी आया है उसमें टाटा का ग्रुप, कॉन्ग्लोमरेट्स का मतलब यहाँ पर ग्रुप है, बिकॉज एक कंपनी के बहुत सारी कंपनीज हो सकती हैं। लाइक दी आपने यहाँ पर टाटा ग्रुप की बात करें तो टाटा की कितनी सारी कंपनीज है, कितने सारी कंपनीज काम करता है, और टाटा कोई एक कंपनी तो है नहीं कि स्टील बनाता है, इसके अलावा बहुत सारे फील्ड्स में ही अलग अलग में है। तो सभी की सभी कंपनीज हैं, उन सबकी मिलाकर मार्केट कैपिटलाइजेशन जो है 100 बिलियन यूएस डॉलर से ज्यादा है। और हाल ही में अदानी ग्रुप के साथ भी यही हुआ, उनकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उनकी पूरे के पूरे ग्रुप की वो 106.8 बिलियन को तक पहुंची, उसको क्रॉस किया। और ये हमने एक रिसेंटली न्यूज पढ़ी थी जो कि अदानी पोर्ट से आई थी, दैट इज द सीसीए ने अप्रूव किया था 89.6% equity share holding of the Gangavaram port limited by the Adani ports. Okay, Adani ports and special economic zone, ये जैसे अडानी का एक कंपनी होगी Adani ports and special economic zone limited, इसको इसके द्वारा यहां पर एक्वायर किया गया था गंगावरम पोर्ट लिमिटेड को। गंगावरम पोर्ट लिमिटेड में 89.6% इन्होंने हासिल किया था और ये 89.6% के भी दो हिस्से थे। ओके, एक किसी और पर्सन से डीवी राजू समथिंग ऐसा कुछ नाम था, ओके दूसरा मुझे याद नहीं आ रहा। सो दो थे जिनसे उन्होंने थोड़ा थोड़ा हिस्सा आपका खरीदा था, ओवरऑल हिस्सा वो 89.6% आपका था। ओके, उम्मीद करता हूं ये चीज समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। डीआरडीओ ने डेवलप किया supplemental oxygen delivery system. So यहाँ पर ऑक्सीजन की कमी, भारी कमी देखने को मिल रही है, ठीक है। कल रात तक उसके ऊपर बहुत ही जद्दोजहद होती रहा, होती रही। कभी स्टेट कुछ कह रहा है, सेंटर कुछ कह रही है, हाई कोर्ट कुछ कह रहा है, कोर्ट भी बीच में आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पर डीआरडीओ ने रिसेंटली डेवलप किया है supplemental oxygen delivery system. It is to be used for soldiers posted at extreme high level high altitude areas. Okay, so यहां पर आपका डीआरडीओ ने एक ऑक्सीजन डिलीवरी सिस्टम बनाया है, सोल्जर्स के लिए यूज किया जाएगा। And this is the system shall also be used to provide medical oxygen to COVID nineteen patients. India is now on the high demand for the oxygen. The government is to establish 162 oxygen manufacturing plants that will provide oxygen, and इसमें से जो 100 है उनको फंडिंग दी जाएगी पीएम केयर फंड के द्वारा। And it is to import 50,000 tons of oxygen. Okay, 50,000 tons of oxygen ये आपका इंपोर्ट भी करेगा इंडिया। सो द सिस्टम जो कि डेवलप किया गया defence bio engineering and electromedical laboratory जो कि बेंगलुरु में ही लोकेटेड है। Defence bio engineering and electromedical laboratory Bengaluru में ही लोकेटेड है। This is the oxygen delivery system which is to be used for soldiers posted at extreme high altitude areas, right?
चलिए, और उसको अब कोविड नाइनटीन पेशेंट्स के लिए यूज किया जाएगा। एंड सिस्टम कहाँ पर? बेंगलुरु में है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बेंगलुरु जगह का नाम। टोटल 162 प्लांट एस्टेब्लिश करने का फैसला किया है। 100 प्लांट्स आपके पीएम केयर फंड से लिए जाएंगे। डीआरडीओ से रिलेटेड रिसेंट में जो जो न्यूज आई है आप इसको देख सकते हैं। जनवरी में आपकी न्यूज से स्टार्ट हुआ था, फिर फरवरी में एक न्यूज आई है, फिर अभी मार्च में दो न्यूज थी और अप्रैल में DRDO to partner with private sector in the missile production. Okay, so ये आपका डीआरडीओ के बारे में राइट स्टैटिक फैक्ट हुआ। चलिए नेक्स्ट न्यूज पे चलते हैं। Indian railways run oxygen express. So यहाँ पर इंडियन रेलवे भी सामने आया है, that will be creating a green corridor to ensure the fast movement of the oxygen express train. Green corridor का मतलब ये है कि वो एक ऐसी लाइन बनाई गई, मतलब लाइन कहने का सेंस क्या है कि एक ऐसी ट्रेन दौड़ेगी जो कि कहीं पर भी नहीं रुकेगी और उसको रास्ते में कोई भी अड़चन नहीं मिलेगी, वो पटरी पर दौड़ती रहेगी दौड़ती रहेगी, वो कोई भी स्टेशन पे नहीं रुकेगी, किसी भी तरह का कोई और ट्रेन नहीं आएगी, रास्ते में कोई सिग्नल नहीं मिलेगा। सो इस तरह की चीज यहाँ पर ग्रीन कॉरिडोर यहाँ पर बनाएगा Indian railway oxygen express train के लिए। These oxygen express train are to be operated to help country handle the issue of the shortage of oxygen. So यहाँ पर empty tankers Boisar and the Kalamboli railway station से यहाँ पर किए गए, उठाए गए and they are located near Mumbai. These tankers are to be sent to Jamshedpur, Vizag, Bokaro, Rourkela, ताकि मेडिकल ऑक्सीजन वहां से लोड की जा सके। ठीक है, Indian railway run oxygen express. चलिए नेक्स्ट चलते हैं। Jagananna Vidya Deevena scheme. Okay, Jagananna Vidya Deevena scheme यहाँ पर बहुत पुरानी स्कीम है जो कि यहाँ पर आंध्र प्रदेश के द्वारा लॉन्च की गई थी। इसके तहत अब जो न्यूज आई है उसमें यहाँ पर इन्होंने फर्स्ट ट्रांच ऑफ 672 करोड़ रुपीस, 672 करोड़ रुपीस का पहला जो इंस्टॉलमेंट है, इंस्टॉलमेंट नहीं कहूंगा, पहला ट्रांच ही कहूंगा, मीन्स लोगों को जो पैसा देना है वो पहला फेज 672 करोड़ का इसके तहत यहाँ पर रिलीज किया गया है। This reimburse the fees of 10.88 lakh students. Okay, 10.88 lakh students की यहाँ पर फीस को रिवर्स किया गया है। So far a total of 4879 crore already disburse किया जा चुका था यहाँ पर आपका जगनन्ना विद्या दीवेना स्कीम के तहत। अब जगनन्ना दिव्या विद्या स्कीम आखिरकार है क्या? इसके तहत यहाँ पर स्कॉलरशिप प्रोवाइड कराया जाएगा to all the students who are not able to pay their fees because of their financial burden. Okay, so यहाँ पर अपनी फाइनेंशियल बर्डन की वजह से वो किसी भी तरह की फीस नहीं पे कर पाते। They will be giving scholarship to all the students who are not able to pay their fees because of their financial burden. उनको यहाँ पर ताकि वो आपका हायर एजुकेशन पे फोकस कर सके। और यहाँ पर उन्होंने फैसला किया है 14 लाख बच्चों को टारगेट किया जाएगा, 14 लाख ऐसे स्टूडेंट्स को आपका रीइंबर्स किया जाएगा उनकी फीस, जिसके तहत अब जाकर 672 करोड़ रुपीस की पहला ट्रांच यहाँ पर इन्होंने रिलीज किया है। Okay, so this scheme will directly credit the amount to the accounts of student mother. उनके मदर के अकाउंट में डायरेक्टली पैसा चला जाएगा। अर्लियर जो पैसा जाता था वो जाता था जो कॉलेज के ओनर होते थे उनके अकाउंट में। The number student that benefited from this scheme in 2021 पहले 77,000 as compared to the 2020. In 2021 the number has increased to 10.88 lakh. Okay, Andhra Pradesh इसके अलावा जगनन्ना एमू वोदू स्कीम भी लॉन्च की थी इन्होंने, जिसके तहत 15,000 रुपए दिए जाएंगे उन सभी गरीब बच्चों को जो कि क्लास 1 से 12 तक पढ़ रहे हैं। सो जगनन्ना अम्मा वोदू स्कीम ये आपका 15,000 रुपए पुअर लोगों को जो बच्चे क्लास 1 से 12 के बीच में पढ़ रहे हैं उनके लिए ये स्कीम भी लॉन्च की जाएगी। Okay, Andhra Pradesh two pro strategy to improve education, one is by providing financial assistance, उनकी माताओं को फाइनेंशियल असिस्टेंट देना, उनके खाते में पैसा डाला जाएगा। On the other hand is introducing English as a medium of instruction in government school. Okay, second instalment जो जाएगी स्कीम को वो जुलाई 2021 में जाएगी, थर्ड इंस्टॉलमेंट दिसंबर 2021 में जाएगी। थोड़ी सी बड़ी न्यूज है, एक बार दोबारा से देख लेते हैं इस न्यूज को। आखिरकार इस न्यूज में क्या था? जगनन्ना विद्या दीवेना स्कीम, पहली चीज तो ये कौन से स्टेट की है? आंध्र प्रदेश की है। आंध्र प्रदेश की स्कीम है। और इस तरह से जगनन्ना आमू वोदू स्कीम भी आंध्र प्रदेश की है, जिसके तहत पहला ट्रांस सिक्सटी सेवेंटी करोड़ टू करोड़ का यहाँ पर रिलीज किया गया है। एंड इसका जो बेसिक उद्देश्य है वो स्कॉलरशिप प्रोवाइड करना टू ऑल दो स्टूडेंट्स जो कि फीस पे करने में यहाँ पर असमर्थ हैं। 14 लाख स्टूडेंट्स को टारगेट किया गया है, उनके मदर के खाते में यहाँ पर एजुकेशन फीस के नाम से यहाँ पर क्रेडिट किया जाएगा, पैसा भेजा जाएगा। एंड अगर जगनन्ना अमू वोदू स्कीम की बात करें तो इसमें 15,000 रुपए दिए जाएंगे उन बच्चों को जो कि क्लास 1 से 12 तक पढ़ते हैं और जो भी अफोर्ड नहीं कर सकते अपनी स्टडी को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। India Germany MOU on cities combating plastic entering the marine environment. So यहाँ पर ministry of housing and urban affairs ने टाई अप किया है किसके साथ? ये टाई अप किया गया है डोशिया गैजल शेफ्टोर इंटरनेशनली जुबम नरबीट। ओके, सो ये है आपका, इसके साथ यहाँ पर टाई अप किया on behalf of the German federal ministry of environment के बिहाफ पर ये आपका टाई अप किया गया जी एम बी एच का M O H U A के साथ। So nature conservation and nuclear safety, ये पूरा पूरा मिनिस्ट्री का नाम है। Sign an agreement that is title is given cities combating plastic entering the marine environment. So यहाँ पर मैरिन Marine यानी पानी। ओके, सो जो आपका जो प्लास्टिक है वो आपका ओशियंस में जाने से रोकने के लिए यहाँ पर आपका एक एग्रीमेंट किया है cities combating plastic entering the marine environment, ये आपका इवेंट किया गया। It is line with the objective of the Swachh Bharat mission urban. Okay, so इसके तहत ये काम कर रहा है। Project is to implemented mainly focusing on the sustainable solid waste management, इसके ऊपर काम करेगा। यहाँ पर इंडिया का काम है phasing out single use plastic by 2022, ये भी इंपॉर्टेंट है, ईयर पूछा जा सकता है। The project is being launched under the joint declaration made by the countries regarding cooperation in the field of prevention of marine litter, litter, sorry, litter. The declaration was signed by India and Germany in 2019 में ये इस तरह से एक एग्रीमेंट भी साइन किया जा चुका है। सो, जो ये प्रोजेक्ट रहेगा वो आपका केवल तीन जगहों पर इंप्लीमेंट किया गया है, केरला, केरला के कोची में, उत्तर प्रदेश के कानपुर में एंड अंडमान निकोबार के पोर्ट ब्लेयर में। ओके, सो ये तीनों जगहों पर यहाँ पर इंप्लीमेंट किया गया है। ये पूरा का पूरा यहाँ पर एक मैराइन एनवायरमेंट से जुड़ा हुआ ये एग्रीमेंट ये तीनों जगहों पर यहाँ पर हेल्प करेगा। एंड प्रोजेक्ट यहाँ पर प्लास्टिक वेस्ट को सेग्रीगेट किया जाएगा। इंडिया फिलहाल twelfth largest source of marine litter है, बाय 2025 ये पांचवा सबसे बड़ा बन जाएगा। सो एग्जाम पढ़ने से क्वेश्चन सबसे पहले तो इंडिया ने कौन सी कंट्री के साथ हाल ही में एक एमओयू साइन किया जो कि रिलेटेड है आपके मेराइन मैरिन एनवायरनमेंट से रिलेटेड है और इसका टाइटल है cities combating plastic entering the marine environment. Okay, so ये उसका एग्रीमेंट है, इसका टाइटल है। And phasing out single use plastic by 2022 the field of prevention of marine litter, India and Germany के बीच में ये टाई अप किया गया है। Kerala, Uttar Pradesh and Nicobar, that is the Port Blair, Kochi and the Kanpur, ये भी याद रख लेना, ठीक है। ओके, सो ये कुछ चीजें जो हाईलाइट की हैं ये याद रखने वाली हैं। जर्मनी के बारे में स्टैटिक फैक्ट हो गया। चलिए नेक्स्ट चलते हैं हम। Tourism and culture ministry inaugurate किया online exhibition of the Ramayana. Okay, Ramayana के ऊपर यहाँ पर हाल ही में एक वर्चुअल इनॉग्रेशन किया गया ऑनलाइन एग्जीबिशन का, यहाँ पर टूरिज्म एंड कल्चर मिनिस्ट्री के द्वारा यहाँ पर ये किया गया है, यहाँ पर inaugurate. So union minister tourism and culture Prahlad Singh Patel है, इन्होंने रिसेंटली इनॉग्रेट किया है पहला online exhibition of the Ramayana. Okay, पहला online exhibition of the Ramayana exhibition will showcase 49 miniature painting. Okay, so यहाँ पर 49 मिनिएचर पेंटिंग को शोकेस किया जाएगा। These paintings have been collected from National Museum in New Delhi. National Museum जो कि न्यू दिल्ली में है, यहाँ से इन पेंटिंग को कलेक्ट किया जाएगा। The painting were dated between सत्रहवीं शताब्दी और उन्नीसवीं शताब्दी के बीच की ये पेंटिंग है। 2008 में यूनेस्को ने रामलीला को, रामलीला जो कि रामायणा से जुड़ी हुई है, इसको यहाँ पर इनटेंजिबल कल्चर हेरिटेज और ह्यूमैनिटी में शामिल कर लिया गया था। रा-, रामलीला जो है वो पूरे पूरे इंडिया में काफी फेमस है, बट कुछ जगहें हैं लाइक दी वाराणसी, अयोध्या, मधुबनी, सतना, अल्मोड़ा, ये यहाँ पर आपका, आ, काफी फेमस है। Ramlila is now part of the Myanmar, Thailand and the Cambodia. वहां पर भी रामलीला काफी अच्छे से दिखाई जा रही है। This is because of, uh, Hindu communities that move to these countries in nineteen and twentieth century में वहां मूव कर गए थे। These are the thirteenth Indian culture heritage. There are thirteen Indian culture heritage जो कि यूनेस्को के इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज लिस्ट में शामिल हैं। सो एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ये कौन कौन से अभी बताता हूँ तेरा। सो सबसे पहले स्लाइड को देख लो। यहाँ पर हाल ही में कौन से मिनिस्टर ने, अ, रिसेंटली इनॉग्रेट किया पहला ऑनलाइन एग्जीबिशन है रामायणा? राइट आंसर प्रहलाद सिंह पटेल रहेगा। कितनी पेंटिंग्स आपकी दिखाई जाएंगी? 49 पेंटिंग्स यहाँ पर दिखाई जाएंगी। और इसके अलावा यहाँ पर ये कुछ ऐसे ही इफेक्ट लिखा हुआ है, जस्ट याद करने की कोई ज्यादा जरूरत नहीं है अकॉर्डिंग टू मी, जस्ट एक बार पढ़ लीजिएगा, नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है। एंड द थर्टींथ, थर्टीन कौन कौन सी 13 है जो कि यूनेस्को इंटेंजिबल, अच्छा कौन से ईयर में इसको शामिल किया गया था UNESCO intangible culture heritage list में? ओके, सो ये शामिल किया गया था 2008 में। ये एक क्वेश्चन बन सकता है, this is also an important question, तो इसलिए काट देते हैं जिसको 2008 में इसको शामिल किया गया था। ओके, चलिए ये है आपका यूनेस्को की, अ, intangible culture heritage of India. ये पूरी की पूरी जो है 12 की 12 और 13वीं जो आपकी अभी हमने पढ़ी रामायणा के बारे में, ये 12 की 12 जो इंटेंजिबल, इंटेंजिबल ऐसी चीज होती है जिसको हम छू नहीं सकते, ठीक है। सो यहाँ पर मतलब समझ रहे जिसको फील किया जा सकता है, something like that. Okay, so intangible culture heritage of India, that is Buddhist chanting, Chhau dance, Kalbelia, Kumbh Mela, Koodiyattam of Kerala, Mudiyettu dance है, नवरोज है आपका, रमन है, संस्कृताना है, traditional copper and brass utensil making, yoga है, वैदिक चैंटिंग है। ओके, एंड यूनेस्को के बारे में नीचे स्टैटिक फैक्ट लिखा हुआ है। ओके, सो ये है आपका पूरा पूरा यूनेस्को का इंटेंजिबल कल्चर हेरिटेज जो भी इंडिया के इंक्लूड किए गए हैं। एग्जाम पॉइंट से सारे के सारे नाम इंपॉर्टेंट है। आपसे ओड वन आउट के फॉर्म में क्वेश्चन पूछा जाएगा, इनमें से कौन सा intangible culture heritage of India नहीं है। नेक्स्ट न्यूज चलते हैं, inclusive internet index 2021। So India has been ranked as the forty ninth, forty ninth rank आया है इंडिया का 120 कंट्रीज में से of the inclusive internet index 2021, जिसको रिलीज किया है इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट ने। पार्टनरशिप है फेसबुक की। ओके, फेसबुक के साथ पार्टनरशिप करके इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट ने यहाँ पर इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स 2021 को रिलीज किया है। इंडिया ने अपनी रैंकिंग थाईलैंड के साथ शेयर की, यानी कि थाईलैंड का रैंक भी 49th आया है। टॉप 3 कंट्रीज यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे टेबल में दे रखी हैं, first, second and third, that is the Sweden, United States and the Spain. Okay, Sweden, United States and the Spain, ये तीनों के तीनों कंट्रीज जिन्होंने 1 2 3 शामिल हुए हैं। एंड दी 120 कंट्रीज टोटल हैं जिनको इस रिपोर्ट का पार्ट बनाया गया है। एंड रिपोर्ट में आपका बेसिकली इन चीजों पर फोकस किया गया, इंटरनेट की अवेलेबिलिटी उस कंट्री में कैसी है, किस तरह से लोग वहां पर अफोर्ड कर सकते हैं, नहीं कर सकते, रेलेवेंस क्या है, and readiness of people to use it, कितने लोग उसको तैयार हैं, रेडी हैं उसको यूज करने के लिए। तो ये चार फैक्टर हैं जिनके ऊपर आपकी रैंकिंग ये जो है वो बेस्ड है। इंडिया 2020 में फिफ्टी सेकंड रैंक पे था, 2020 में फिफ्टी सेकंड रैंक पे था, एंड इंडिया का जो टारगेट है वो 2025 तक एक बिलियन इंटरनेट यूजर्स तक पहुंचना। There were around 687.6 million internet users फिलहाल इंडिया में 2020 तक हैं। अब यहाँ पर एक और बाइफर्केशन है, यानी कि अवेलेबिलिटी के, अ, जगह अवेलेबिलिटी की अगर मैं बात करूं तो इंडिया सेवेंटी सेवन्थ पोजीशन पे है। अफोर्डेबिलिटी की बात करूं तो यानी कितना सस्ता है तो बीसवें पोजीशन पे है। रेलेवेंस कितना है लोगों से रिलेटेड तो फोर्टी नाइन्थ पोजीशन पे है, और रेडीनेस कितने लोग तैयार हैं इसको अडॉप्ट करने के लिए ट्वेंटी नाइन्थ पोजीशन पे है। सो ये आपका बाइफर्केशन भी आपको याद रखना पड़ेगा। एग्जाम पॉइंट से क्वेश्चन आएगा सबसे पहले तो कितनी कंट्रीज यहाँ पर इस इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स में शामिल की गई, राइट आंसर 120 कंट्रीज। दूसरी यहाँ पर आ, जो क्वेश्चन पूछेंगे किसने द्वारा यहाँ पर इसको रिलीज किया गया, इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा इसको रिलीज किया गया। साथ में पार्टनरशिप किसकी थी, फेसबुक की पार्टनरशिप थी। यहाँ पर इंडिया ने अपना रैंक किसके साथ शेयर किया, ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मुझे लगता है जो कि आपका बन सकता है। इंडिया ने अपना रैंक जो है वो शेयर किया थाईलैंड के साथ, ये एक क्वेश्चन इसमें से अच्छा मुझे दिख रहा है, ठीक है। So this one is the important one. Thailand tricky question, India ने अपनी रैंक किसके साथ साझा की है, थाईलैंड के साथ साझा की है। 120 कंट्रीज मैंने ऑलरेडी बता दिया, टॉप 3 कंट्रीज के नाम याद रख लेगा। इंडिया का रैंक आपको याद है, इंडिया का रैंक पिछली बार कितना था ये भी याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और किन चार फैक्टर्स पे निर्भर कर रहा है ये चारों फैक्टर्स के नाम, और इंडिया का अलग अलग फैक्टर में कौन कौन सी पोजीशन है ये भी आपको याद रखनी पड़ेगी। और इंडिया का टारगेट 1 बिलियन इंटरनेट यूजर्स को कब तक करने का है, 2025 तक कर लेने का है। ओके, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के बारे में यहाँ लिखा हुआ है और फेसबुक के बारे में भी यहाँ लिखा हुआ है। ओके, सो यहाँ पर आपके लिए मैं होमवर्क देता हूँ, मैंने यहाँ पर रह गया वो चीज, आई थिंक हाँ रह गई, वो है आपका सबसे नीचे की लोवेस्ट कंट्री कौन सी है। ओके, यहाँ पर वन ट्वेंटियथ नंबर पर लोवेस्ट कंट्री कौन सी है, हम एमसीक्यूज में रात को करेंगे इसको, ठीक है। लोवेस्ट का नाम होमवर्क कीजिएगा और रात की क्लास में हम इसको एमसीक्यू में इंक्लूड करेंगे, ठीक है। नीचे के तीन ही याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलो, India Kyrgyzstan special force exercise Khanjar. Okay, so यहाँ पर इंडिया एंड द किर्गिस्तान के बीच में स्पेशल फोर्स एक्सरसाइज खंजर यहाँ पर बिश्केक में आयोजित हुआ, बिश्केक में स्टार्ट हुआ। किर्गिस्तान जैसी माइंड में आएगा तो आपको याद आना चाहिए आपका मैप, और मैप एकदम से माइंड में क्लिक होना चाहिए और आपको पता होना चाहिए किर्गिस्तान कहां पर है, ठीक है। और उम्मीद करता हूं अब तक आपको याद आ गया होगा कि किर्गिस्तान कहां पर है, इतना ज्यादा सोचने की जरूरत ही नहीं पड़ी होगी, अब तो आंख बंद करने की जरूरत नहीं पड़ी होगी और आपको एक सेकंड में पता लग गया किर्गिस्तान कहां पर है।
ठीक है, सो पहले उसी को देख लेते हैं। देखो ये रहा हमारा प्यारा Bharat. Okay, this is the Indian, India and Pakistan is here, Afghanistan is there. और मैंने क्या बताया था, उप-, ऊपर जाओगे तो अप जाओगे, U for up, U for Uzbekistan, ठीक है। उसके दोनों साइडों में टी टी वाली कंट्रीज हैं, दोनों साइडों में, that is Turkmenistan है, तजाकिस्तान है, और इन सब के ऊपर यहाँ पर दो के वाली कंट्रीज है, किर्गिस्तान है और यहाँ पर कजाकिस्तान है, ठीक है। सो यहाँ पर कजाकिस्तान है, ये आपका किर्गिस्तान यहाँ पर आया, ठीक है। और कजाकिस्तान के ऊपर रशिया है। ओके, सो अप जाओगे तो उज्बेकिस्तान, साइड में जाओगे तो टी टी है, उसके ऊपर जाओगे तो के के है, ठीक है। सो दिस इज दी तुर्क, अ, किर्गिस्तान। किर्गिस्तान के साथ यहाँ पर मिलकर इंडिया ने खंजर नाम की एक्सरसाइज यहाँ पर स्टार्ट की है। बिश्केक उसकी कैपिटल है। यहाँ पर किर्गिस्तान के साथ स्पेशल फोर्सेस की एक्सरसाइज। इंडिया में यहाँ पर स्पेशल फोर्सेस जो यूनिट्स हैं वो अलग-अलग हैं। Para special forces Indian army की है, मार्कोस आपकी इंडियन नेवी की है, गरुड़ कमांडो फोर्स आपके इंडियन एयर फोर्स की है, ठीक है। सो यहाँ पर खंजर एक्सरसाइज यहाँ पर इनिशिएट किया गया, एनुअली होती है दोनों कंट्रीज के बीच में। सिंस 2011 ये आपकी चल रही है। 2015 में इंडिया एंड किर्गिस्तान ने 4 एग्रीमेंट साइन किए थे, including agreement on boosting defence cooperation, ये सब किया था, ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज से जुड़ा हुआ किया था। तो उसी के तहत यहाँ पर स्पेशल फोर्सेज यहाँ पर, अ, इंडिया की तरफ से किर्गिस्तान पहुँची और वहाँ पर एक्सरसाइज कंडक्ट कर रही है खंजर। तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यह आएगा, खंजर किसके द्वारा कंडक्ट की जा रही है, इंडिया किर्गिस्तान के बीच में कंडक्ट की जा रही है, वहाँ के स्पेशल फोर्सेस के बीच में, और बिश्केक वहाँ की कैपिटल है। Okay, Bishkek is the capital of the Kyrgyzstan. चलिए ये है आपका स्टैटिक फैक्ट भी किर्गिस्तान का मैंने लिख दिया है। चलिए आगे चलते हैं। इजराइल से न्यूज आई है, national plan to reduce 80% C H G emission by 2050। So यहाँ पर आपका ग्रीन हाउस गैस एमिशन जो है 2050 तक यहाँ पर रिड्यूस कर दिया जाएगा as compare to the 2015 80%। So there will be 80% reduction in the green house emission by 2050 as compare to that of 2015। The plan aims to shut down all the coal fired power plants by 2025। It aims to reduce green house gas emission electricity sector by 75 to 85% by 2050। Okay, so ये ग्रीन हाउस गैस एमिशन का भी यहाँ पर एक इन्होंने एम रखा है, टारगेट रखा है। सो एग्जाम पढ़ने से 80% पूछा जा सकता है, यहाँ पर 2050 पूछा जा सकता है आपसे, कंपैरिजन किया 2015 से। और ये जितने भी कोल फायर प्लांट्स है कब तक ये शटडाउन हो जाएँगे, 2025 इसका टारगेट रखा गया है। इजराइल के साथ इसके लिए टाई अप किया गया है इंडिया ने, तेल अवीव जिसकी कैपिटल है। This is about the other facts of Israel. Okay, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
नोटन रिपोर्ट एक आई है। ओके, नोटन रिपोर्ट इसका कहना है यहाँ पर एक रिलीज की गई है Norton LifeLock. Okay, recently repeat release report, नाम है 2021 Norton cyber safety insights report, ये उस रिपोर्ट का यहाँ पर नाम है। 59% of Indian, that is more than 1 in 2 adults in the country have experience cyber crime in last 12 months. So यहाँ पर ये कहा गया है कि more than 1 in 2 adults, दो में से एक व्यक्ति ऐसा है, that is more than 1 in 2 adults in the country have experience cyber crime, जिनको साइबर क्राइम का सामना करना पड़ रहा है, पड़ा है लास्ट 12 महीने में, यानी कि समझ लीजिए 59% यानी एक से भी ज्यादा हो गया लास्ट 12 मंथ्स में उन्होंने इस तरह का साइबर क्राइम का सामना किया है। Report says that the 7 in 10 Indian adults, 7 in 10 Indian adults believe that remote work atmosphere created by COVID-19 has made it easier. So COVID-19 जो लोग घर से काम कर रहे हैं तो इतने सिक्योर्ड नेटवर्क पे तो काम कर नहीं रहे, तो इसलिए उनको इजी हो गया। पहले आप ऑफिस में जाते तो वहां पर बहुत ही सिक्योर्ड नेटवर्क रहता था आपका, बट अब सिक्योर्ड नेटवर्क नहीं है, आपके खुद के लैपटॉप्स हैं, आपके खुद के पर्सनल नेटवर्किंग्स हैं, सो उस पर खतरा काफी बढ़ गया है। सो यहाँ पर 10 में से 7 लोगों ने ये कहा है कि रिमोट वर्क एटमॉस्फेयर भी एक कारण है यहाँ पर साइबर क्राइम्स को बढ़ने के, के लिए का। Okay, around 52% of adults do not know how to protect themselves, उनको पता ही नहीं है किस तरह साइबर क्राइम से बचा जा सकता है। 27 million Indian adults actually experience the identity theft. Okay, Indian cyber crime coordination centre ये आपका लॉन्च किया गया था to handle issues related cyber crimes. Online cyber crime reporting portal भी लॉन्च किया गया ताकि किसी तरह की कंप्लेंट्स को आपका डील किया जा सके। साइबर स्वच्छता केंद्र भी एस्टेब्लिश किए जा चुके हैं जो कि botnet clean and malware analysis centre है आपके। मालवेयर एनालिसिस सेंटर किसी भी तरह वायरस आपके कंप्यूटर में आ जाता है तो उससे रिलेटेड निपटते हैं। And the national critical information infrastructure protection centre ये भी आपका लॉन्च किया गया था। सो, ये नीचे आप देख सकते हैं, ये सारे के सारे एक प्रकार से मेजर लिखे हुए हैं कि किस तरह से साइबर क्राइम को कम करने के लिए इंडिया ने कदम अपने बढ़ाए हैं। ठीक है, तो ये सारे के सारे मेजर्स हुए और ऊपर जो न्यूज है वो है। सो एग्जाम पढ़ने से नॉर्टन लाइफ लॉक ने अभी हाल ही में कौन सी रिपोर्ट दी है, या फिर ये रिपोर्ट दे देंगे और कहेंगे किसने दी है, सो कंपनी का नाम आपको बताना पड़ेगा। एंड ये इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज 59% है, 7 इन 10 इंडियन एडल्ट्स है, 52% एंड 27 मिलियन इंडियन एडल्ट्स है। ओके, सो ये फिगर है, दिमाग में दो चार बार पढ़ोगे तो अपने आप याद हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, NASA Ingenuity helicopter make historic flight. Okay, so यहाँ पर Ingenuity Mars helicopter has successfully become the first aircraft in the history to fly in the another planet. Okay, so यहाँ पर नासा का इनगेन्यूटी हेलीकॉप्टर इसने हिस्ट्री बनाई। तो हेलीकॉप्टर जो परसिवरेंस मार्स रोवर के द्वारा लिया लेकर जाया गया था, पिछले दिनों में बहुत ही चर्चा में न्यूज रही थी। तो फाइनली अब वहां पर जो इनगेन्यूटी हेलीकॉप्टर गया था उसने अपनी उड़ान भरी और ये उड़ान 39 सेकंड की रही, 39.1 सेकंड तक उसने मार्स में आपका उड़ान भरी। यहाँ पर Perseverance rover is a part of Mars 2020 mission का पार्ट था और एटलस 5 लॉन्च व्हीकल से इसको किया गया था, भेजा गया था। Success message of flight of helicopter was received through Perseverance rover. Perseverance rover act as a medium of communication throughout the flight of Ingenuity and it is solar powered helicopter. Solar powered helicopter है और परसिवरेंस जो रोवर है, नाम है उसका परसिवरेंस रोवर, ये दोनों के बीच में कम्युनिकेशन सेटअप कर रहा है। इसके अलावा आपका नासा की एक लैब है, नासा का एक आपका नेटवर्क है, that is the deep sea space network. Okay, deep space network आपका फिलहाल नासा का जो है वो एक तरह से कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश कर रहा है नासा का और इसके स्पेसक्राफ्ट के बीच में। ओके, नासा और उसके स्पेसक्राफ्ट के बीच में एक नेटवर्क एस्टेब्लिश करता है दोनों देश, दोनों चीजों के बीच में आपका कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करने के लिए, that permit constant communication between NASA and the spacecraft यहाँ पर, and this is known as the deep space network. और ये डीप स्पेस नेटवर्क जो है ऑपरेट किया जाता है jet propulsion laboratory of NASA के द्वारा, और ये बेसिकली आपके पूरी दुनिया में तीन अलग-अलग लोकेशंस पर सिचुएटेड है, ताकि आपका किसी भी तरह से हमें रेंज अगर कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश होता है स्पेसक्राफ्ट के द्वारा तो वो हमें रिसीव हो सके। और ये तीनों के तीनों location 120 degrees apart in longitude, longitude latitude आपने पढ़े होंगे कभी जियोग्राफी में, ठीक है, स्कूल में, सो ये आपके बनाए भी होंगे, पिक्चर भी बनाई होंगी, ठीक है। Longitude around the world, the antennas of network are located in Madrid, Goldstone and the Canberra. Okay, so ये तीन जगह पर इसके यहाँ पर, अ, नेटवर्क जो हब है वो बनाए गए हैं ताकि कम्युनिकेशन किसी भी तरह से भी ना टूटे। ओके, जब धरती घूमती है, चाँद, अ, आपका ये मार्स वगैरह घूमता है, तो ये सब चीजें आपकी बिल्कुल सही समय पर सब कुछ आपका मिलता रहे, कम्युनिकेशन स्टेब्लिश रहे, ये चीज। सो नासा के इनगेन्यूटी हेलीकॉप्टर परसिवरेंस लेकर गया था, खैर बहुत पहले भी आप याद कर चुके होंगे, ये वही न्यूज है। इसमें जस्ट चेंज जो आया है इस न्यूज में वो यही आया कि 39.1 सेकंड है जो टोटल टाइम रहा फ्लाइट का। और डीप स्पेस नेटवर्क के बारे में आपने पढ़ा, डीप स्पेस नेटवर्क के बारे में मैड्रिड, गोल्डस्टोन एंड कैनबरा तीनों जगहों का नाम अच्छे से याद रख लीजिएगा, ये आपसे पूछा जा सकता है। ओके, चलिए आगे चलते हैं हम। Income tax settlement commission to be replaced with the new dispute resolution system. So यहाँ पर आपका नया डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम आया, आ रहा है, आ चुका है आपका। Notified the rules of winding up of the settlement commission which handle the income tax and the wealth tax dispute. It will be replaced by the new dispute resolution system with an assessing taxable income up to 50 lakh rupees and disputed income 10 lakh rupees. So अगर आपको निपटना है, अपने किसी भी तरह के रिजॉल्व करना है अपना इश्यू, अगर आपकी इनकम जो है वो आपकी 50 लाख तक है या फिर डिस्प्यूटेड इनकम जो है 10 लाख तक है, तब आप ये कुछ चेंजेस आपके इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लेकर आया है आपके लिए। Income tax department settlement commission replace किया जाएगा नए डिस्प्यूट रेजोल्यूशन सिस्टम से। ओके, किससे? Settlement commission new dispute resolution system से आपका रिप्लेस किया जाएगा। नेक्स्ट है एलआईसी ने पार्टनरशिप की है पेटीएम के साथ। एलआईसी ने यहाँ पर पार्टनरशिप किया है पेटीएम के साथ। LIC has appointed Paytm to carry out its digital transaction. The partnership aims to help with increasing demand of the digital payment, to provide an easy payment process, a broader range of payment option, more players in payment channel to the customer of LIC. So LIC आपके प्रीमियम वगैरह में पे करना है तो आप पेटीएम के थ्रू पेमेंट प्रीमियम पे कर सकते हो। ये एक टाई अप किया LIC partner with the Paytm for handling the e payments. ये आपका ऑलरेडी क्या टाई अप चल रहा है, ठीक है, इसको और मजबूत बनाया गया यहाँ पर। LIC, M R Kumar Mumbai, Vijay Shekhar Sharma and the Noida is about the Paytm. Next है आपका जेएनपीटी ने हायर किया SBI कैप्स को as the transaction adviser for the privatisation of the JNPCT. So यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू पोर्ट ट्रस्ट ने हायर किया है SBI कैपिटल मार्केट लिमिटेड को। SBI कैपिटल मार्केट लिमिटेड को यहाँ पर जो कि सब्सिडरी है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की, एक्ट किया as the transaction adviser for privatisation of the J and port container terminal. So Jawaharlal Nehru port container terminal को किस तरह से प्राइवेटाइज किया जा सकता है, उसका ट्रांजैक्शन एडवाइजर यहां पर State Bank of India capital market limited को बनाया गया है, उसको उन्होंने हायर किया है। And it will be planning to, JNPT has plan to privatise the JNPCT, that is JNP, that is port container terminal को यहाँ पर उन्होंने पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में लाने का फैसला किया है। टू प्राइवेटाइज इन दिसंबर 2020 में फैसला किया था। And the JNPT has appointed SBI CAPS as the transaction adviser for this project, जिसकी कॉस्ट 863.31 करोड़ आएगी। सो दिस इज द JNPT, जिसने किसको अपॉइंट किया ये पूछा जा सकता है। SBI कैप्स को अपॉइंट किया यहाँ पर JNPCT को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में लाने के लिए, और कॉस्टिंग यहाँ पर लिखी हुई है, right. So this is the one of the five container terminal JNPT का एक में, उन पांच में से एक कंटेनर आपका, एक टर्मिनल आपका SBI cap Mumbai and the Arun Mehta MD and CEO है। अगली न्यूज है हमारी, ईरान ने लॉन्च किया advance I I R six uranium enrichment centrifuges. Okay, so यहाँ पर सेंट्रीफ्यूगीज, न्यूक्लियर, कुछ हैवी हैवी वर्ड्स आएंगे आपके सामने, पर ज्यादा दिमाग मत लगाना, जस्ट सिंपल रखना इस न्यूज को। ईरान ने लॉन्च किया I R six uranium enrichment centrifuges in Natanz as a part of its national day of technical technology, जो कि इनका 10 अप्रैल को था, मानता हूँ पुराना है 10 अप्रैल, ठीक है। So national day of nuclear technology को ये न्यूज आई थी उनके द्वारा, दैट इज इन नटांज में यहाँ पर ईरान ने लॉन्च किया I R six uranium enrichment centrifuges. So event held in the Tehran and other nuclear site जितनी भी है ईरान की, वहां सभी पर यहाँ पर इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया। हसन रूहानी प्रेसिडेंट ऑफ ईरान, इन्होंने इनॉग्रेट किया तीन cascades of the 64 IR6 semi industrial centrifuges, 30 IR6S centrifuges and 30 IR6 devices at uranium enrichment plant in the Natanz, Iran में। ओके, सो यहाँ पर थोड़ा सा अजीब सी न्यूज है, आपको जस्ट इतना ही याद रख लीजिएगा कि हाल ही में कौन सी कंट्री ने एडवांस IR6 uranium enrichment centrifuges को लॉन्च किया है। राइट आंसर ईरान रहेगा, Iran will be the right answer. Okay, Iran किधर है? याद आ रहा होगा, पाकिस्तान के उस तरफ ईरान है, पाकिस्तान के जस्ट दूसरी तरफ ईरान है। ऊपर तो उज्बेकिस्तान, इधर तुर्कमेनिस्तान, तजाकिस्तान और जो पैरेलल चलता है वो ईरान है, ठीक है। सो वहां पर ईरान आपका लॉन्च किया, ये आपका पूरा पूरा Under the JCPOA 2015 nuclear agreement, Iran is restricted to enriching uranium with 560 IR1 till 2021. So Iran को यहाँ पर कुछ बैनिंग भी बैन किया गया है, ठीक है, ऑलरेडी इस एक्ट के तहत, इस एक्ट के तहत उनको बैन किया है कि वो किसी तरह से नए न्यूक्लियर हथियार समझ लीजिए नहीं बना सकते। एक इसका जो निष्कर्ष है वो यही है, ठीक है। यूरेनियम को और ज्यादा इंप्रूव नहीं कर सकते ताकि न्यूक्लियर हथियार ना बन सके। जेकोपोआ क्या है? जेकोपोआ एक आपका कॉमनली इसको ईरान न्यूक्लियर डील कहते हैं, जो कि एग्रीमेंट हुआ था Iranian nuclear programme reached in Vienna 2015 में between Iran and P five plus one. P five यानी कि जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबर्स हैं, that is China, France, Russia, United Kingdom, United States plus Germany. Germany भी इस एग्रीमेंट में शामिल हुआ था, साथ में यूरोपियन यूनियन थी। इन दोनों के बीच में यहाँ पर ये हुआ था, जिसके तहत ईरान को यहाँ पर आ, कहा गया था कि आप कुछ भी एक्सपेरिमेंट अपना न्यूक्लियर से रिलेटेड, न्यूक्लियर हथियार से रिलेटेड आप नहीं कर सकते हो 2025 तक। चलिए राइट, ओके, सो ये कुछ और न्यूज़ पेंडिंग पड़ी है। हमारी करंट, हमारी बैंकिंग अवेयरनेस की क्लास का समय हो चुका है। आप एक बार मैं गो थ्रू हो जाता हूँ, जस्ट अवार्ड्स की फंक्शन आप इजीली खुद भी पढ़ पाओगे। जैसे ये अवार्ड दिया गया है, ए एम ट्यूरिंग अवार्ड दो पर्सन को दिया गया, उनके बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है, नीचे उनकी बुक्स के बारे में लिखा हुआ है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। ये आपका ओबिचुरी आई है, बच्ची सिंह रावत जी, इनका हाल ही में निधन हो गया। कहाँ से बिलोंग करते थे, कौन सी पार्टी से बिलोंग करते थे, चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं आपके, यूनियन मिनिस्टर सॉरी रह चुके हैं आपके। ओके, या लास्ट में कहाँ से पहुंच गया, अच्छा गलती से लास्ट में आ गया। भूमिधर बर्मन, इनका भी निधन हो गया, पूर्व चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं असम के, ठीक है, ये असम के पूर्व चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। ये एक नई बुक आई थी सुतापा बसु के द्वारा लिखी हुई, और एक और नई बुक आई है पैगी मोहन के द्वारा लिखी हुई। और ये एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप हुई है, चौदह मेडल जीते हैं इसमें। एंड फार्मूला वन से रिलेटेड न्यूज आई, ग्रैंड प्रिक्स 2021 इवेंट। एक न्यूज है क्वेस कॉर्पोरेशन एक्वायर के 30% स्टेक इन कॉनकेट फॉर 208 करोड़ रुपीस एंड ये M Turing award. Okay, so ये कुछ न्यूज पेंडिंग है, देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, इजी सी है, ऐसा कुछ इसमें टिपिकल नहीं है पढ़ने वाला, ठीक है। इनकेस दिक्कत आती है तो कल एक बार गो थ्रू हो जाएंगे। Take care, bye bye, see in the plus class. Plus class में आ जाइए, सेशन को लाइक करना मत भूलिएगा, जरूर लाइक करके जाइएगा। एंड अगर पसंद आए तो, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। एमसीक्यू Class इसकी रात को होती है, याद रखिएगा एमसीक्यू Class रात को होती है। और मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन जरूर कीजिएगा एट द रेट के काठपाल, जहां पर आपको सारी की सारी इसकी पीडीएफ्स मिलती रहेंगी। Take care, bye bye, see you in the plus class. जो भी बैंकिंग ऑनर्स के बच्चे हैं आ जाओ बैंकिंग ऑनर्स में। Love you all.